हेलो व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम कक्षा 9वीं की वार्षिक परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण बातों के बारे में बात करने वाले हैं। जो जो महत्वपूर्ण बिंदु है जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, उन सभी के बारे में आज हम बात करेंगे। कक्षा 9वी वार्षिक परीक्षा। तो सबसे पहली बात इसमें यह है कि आप कितने नंबर में पास हो जाओगे। ठीक है, आप आपको हर विषय में एक निश्चित पासिंग मार्क्स लाने पड़ेंगे और उसी के आधार पर आप पास हो जाओगे। तो कितने नंबर में पास होने वाले हो आप, यह आपको पता होना चाहिए। दूसरा यह है कि आपका रिजल्ट कब आएगा। ठीक है, 9वी वार्षिक परीक्षा का रिजल्ट कब आएगा, क्या तारीख होगी उसकी। ठीक है, और इसके बाद जो एक और महत्वपूर्ण बात है जो अधिकतर बच्चे पूछ रहे हैं वह है best of five. ठीक है, best of five वाला जो सिस्टम है, जो नियम था best of five का, वह इस वर्ष है या नहीं, क्योंकि best of five से बहुत से बच्चों को फ़ायदा मिलता है और वह पास हो जाते हैं। तो यह इस वर्ष 2022-23 में भी लागू रहेगा या नहीं, यह भी महत्वपूर्ण बिंदु है जो हम आगे बात करेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले कि आप कितने अंक में पास हो जाओगे। ठीक है, कितने अंक आप किसी भी विषय में लाओगे तो आप पास हो जाओगे। तो आपको पता ही है कि आपका जो पेपर था वह 75 अंक का हुआ था। ठीक है, 75 में से यदि आप 25 नंबर ले आते हो तो आप पास हो। ठीक है, 75 में से 25 नंबर में आप पास हो जाओगे। आपको नंबर 100 में से मिलने वाले हैं। तो 75 का आपका पेपर हुआ था और 25 नंबर जो है आपके प्रोजेक्ट के मिलेंगे। तो प्रोजेक्ट में तो आपको आपकी स्कूल के जो टीचर है वो नंबर देंगे और प्रोजेक्ट के जो नंबर है उसमें तो आप पास हो ही जाओगे, आपको स्कूल से अच्छे ही नंबर मिलेंगे, किसी को फेल नहीं किया जाएगा। प्रोजेक्ट में जो भी बच्चे उपस्थित हैं उन्हें उन सभी को अच्छे ही नंबर मिलेंगे। लेकिन ये 75 नंबर का जो पेपर हुआ था इसमें से आपको 25 अंक लाना अनिवार्य है, तो ही आप पास हो जाओगे। ठीक है, तो पिच-, पिचहत्तर में से 25 नंबर में आप पास हो। इसके बाद हम दूसरी जो बात करेंगे वह है आपका रिजल्ट कब आएगा। ठीक है, रिजल्ट कब आएगा, तो आपका जो रिजल्ट है बहुत ही जल्दी आने वाला है। ठीक है, रिजल्ट बहुत ही जल्दी आ जाएगा और अप्रैल का जो आखिरी सप्ताह है, मतलब जो अगला सप्ताह आने वाला है, अप्रैल के आखिरी सप्ताह में रिजल्ट आ जाएगा और वह भी 28 या 29 तारीख को आपका रिजल्ट घोषित हो जाएगा। ठीक है, 28 या 29 अप्रैल को आपका रिजल्ट घोषित हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा आप पास हो या फेल। अप्रैल के आखिरी सप्ताह में या फिर अगला ही सप्ताह है वह, उसी में आपका रिजल्ट आ जाएगा। अट्ठाईस या उनतीस अप्रैल को ही आपका रिजल्ट घोषित होता है, क्योंकि तीस अप्रैल को तो रविवार आ जाएगा, तो अट्ठाईस या उनतीस को ही आपका रिजल्ट घोषित हो जाएगा और आपको पता चल जाएगा कि आप पास हो या नहीं। आप सभी पास ही होगे, यह निश्चित है। यदि आपने हमारे चैनल से तैयारी करी थी तो आप सभी पास हो जाओगे और आपको दसवीं की भी संपूर्ण तैयारी इस चैनल पर की जाएगी, आप उसकी तैयारी भी आसानी से कर सकते हो। इसके बाद जो अगला जो महत्वपूर्ण पॉइंट है, बेस्ट ऑफ फाइव वाला, बेस्ट ऑफ फाइव इस वर्ष है या नहीं, ठीक है। बेस्ट ऑफ फाइव मतलब आपके जो परीक्षा हुई है इसमें कुल छः विषय हैं, ठीक है, छः विषय, छः में से यदि पाँच विषय में आप पास हो गए हो, ठीक है, छः में से यदि पाँच में आप पास हो और एक विषय ऐसा है जो आपके लिए कठिन था, उसमें आपके बहुत कम नंबर आए हैं, तो भी इन पांच विषय के आधार पर ही आप पास कहला जाओगे। यदि पाँच में पास हो तो आप पास मान लिए जाओगे। यही बेस्ट ऑफ फाइव है, मतलब बेस्ट जो भी आपके पांच विषय है उसी के आधार पर आपकी टोटलिंग होगी और उसी के आधार पर आपको पास या फेल माना जाएगा। तो यही बेस्ट ऑफ फाइव सिस्टम है। और इस वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में भी बेस्ट ऑफ फाइव है, ठीक है, बेस्ट ऑफ फाइव वाला जो नियम है वह इस वर्ष भी रहेगा और आपका, आपको उसका पूरा फ़ायदा मिलेगा। यदि आप पांच विषय में पास हो, कोई एक विषय कठिन था, आपका पेपर बिगड़ भी गया उसका, तो भी आप पास कहलाओगे, आपको बिल्कुल चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद एक महत्वपूर्ण बात और कि यदि आपके यदि आपके कुछ पेपर यदि बिगड़ भी गए हों तो आपको दो विषय में पूरक आ जाएगी, ठीक है। कोई से भी दो विषय यदि आपके बिगड़ गए हों या एक विषय बिगड़ेगा तो आप बेस्ट ऑफ फाइव से पास हो जाओगे। लेकिन यदि आपके दो विषय के पेपर बिगड़ गए और दोनों में यदि आप फेल हो गए हों तो ऐसी स्थिति में आपको दो विषय में पूरक मिल जाएगी, ठीक है, दो विषय में पूरक मिलेगी और पूरक की परीक्षा देकर भी आप पास हो सकते हो। बिल्कुल आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। आपका रिजल्ट भी जल्द आ जाएगा अगले सप्ताह ही, और रिजल्ट के बाद कक्षा दसवीं की संपूर्ण तैयारी इस चैनल पर की जाएगी। दसवीं गणित की तैयारी सबसे पहले शुरू होने वाली है, मई से ही शुरू कर देंगे हम गणित की तैयारी, ताकि गणित की संपूर्ण तैयारी हम जल्दी ही कर ले। गणित और विज्ञान की तैयारी शुरू कर देंगे। इसके अलावा आप कमेंट करके भी बता सकते हो कि आप क्या तैयारी पहले करना चाहते हो। तो इस प्रकार हमने नौवीं से संबंधित जो महत्वपूर्ण बातें हैं वार्षिक परीक्षा से संबंधित, वो सारी आज हमने इस वीडियो में देख ली है। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा 9वीं और 10वीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।